हेलो दोस्तों, welcome back. दोस्तों आप लोगों को एक बहुत ही ज़रूरी जानकारी देनी है, इसीलिए मैं अब वीडियो में आया हूं। आज जानकारी ये है, जितने भी भाइयों के हमारे यहाँ से कोरियर जा रहे हैं, रास्ते में है, जिनके पहुँचे नहीं हैं अभी तक, या जिन लोगों के हम कोरियर पहुँचाने वाले हैं। दोस्तों एक स्कैम चल रहा है, बहुत बड़ा एक स्कैम चल रहा है, जो कि बहुत बुरा स्कैम है। आपके पास कोई भी बंदा कॉल करेगा, वो आपको बोलेगा कि मैं कोरियर एजेंसी से बात कर रहा हूँ, मैं कोरियर डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, मैं कोरियर का चीफ मैनेजर बात कर रहा हूँ, आपका कोरियर हमने रोक दिया है, हम आपके कोरियर को वापस भेज रहे हैं। और कहेगा कि अब आपका कोरियर आपके यहाँ डिलीवर नहीं होगा, नहीं तो आप हमारे अकाउंट में पाँच रुपये, दो रुपये, एक रुपया डाल दो। और उसके बाद बोलेगा ये पैसे डालने के बाद एक रुपया, दो रुपये, पाँच रुपये या पैसे भी नहीं डालने के लिए बोलेगा। बोलेगा ये आप अपने नंबर से एक मैसेज मेरे नंबर पर करो, मैं आपको एक ओटीपी भेज दूंगा, उसको कलेक्ट कर लेना, आपके पैसे जितने आपने मुझे दे रखे हैं वो भी वापस कर देगा। ऐसे ऐसी बातें कहेगा आपसे, आपको मतलब पूरी बुरी तरह घोल लेगा। इसके बाद अगर आप लोगों ने उसके अकाउंट में एक दो रुपया भेज दिया या उसे मैसेज भेज दिया, कुछ भी भेज दिया, आपका अकाउंट खाली कर देगा। आपके अकाउंट में चाहे दस रुपये हों या दस हज़ार हों, ठीक है। तो पहले तो वो आपको इतनी बुरी तरह डरा देगा कि आप बहुत जल्दी करके उसके अकाउंट में पैसे डाल दोगे। आप लोगों से क्लियरली बता रहा हूँ, जितने भी भाई हमारे यहाँ से कोरियर उठा रहे हैं, कोरियर मंगा रहे हैं, किसी भी बंदे पे मेरे नंबर से अगर आपको कॉल आए, जो नाइन सिक्स वाला मेरा नंबर है, या तो उस नंबर से कॉल आए, या जो नवेद कोरियर है मेरठ का, जिस बंदे के यहाँ से, जिस एजेंसी से मैं कोरियर आप लोगों के लिए भेजता हूँ, उस नंबर से कॉल आए, उस नंबर को भी मैं आपको भेजूंगा तो उस पर यकीन करना। अगर मैं किसी का नंबर नहीं भेजूं और वो आपको कॉल करके पैसों की डिमांड करे तो एक रुपया भी मत देना, बता रहा हूँ, कुछ भी मत देना, बल्कि उसे डांट और देना, ठीक है ना, उसे धमका देना, लेकिन पैसा मत देना, बता रहा हूँ। पैसा सिर्फ उसे ही देना कोरियर का जिसका नंबर मैं आपको भेजूँ कि ये कोरियर एजेंसी का नंबर है, इस नंबर से बात कर लो, वो आपको पूरी डिटेल भी देगा, आपका कितने वेट का पार्सल है, कहाँ से आया है, वो मेरा नाम भी बताएगा आपको, किस समय आया है और कितनी पेमेंट देनी है। फिर आप मेरे से कॉल करके पूछो कि भैया वो इतनी पेमेंट बता रहा है, क्या सही है या गलत है। अगर मैं हाँ कहूँ तो कोरियर की पेमेंट डालनी है, नहीं तो नहीं डालनी। और जब पेमेंट डालने के बाद आपका कोरियर ऑनलाइन हो जाए, रास्ते में हो, उसके बाद सिर्फ उसी नंबर की बात माननी है जिस नंबर से आपको कॉल ये आए कि भैया तेरा तुम्हारा पार्सल यहाँ पर आ गया है, मान लो मेरठ का ही पार्सल है, तुम्हारा पार्सल मेरठ आ गया, इस एजेंसी में है, अपना पार्सल उठा लो, तो उसकी बात तो मान लेना जो ये कहे कि आपका पार्सल यहाँ रखा है उठा लो। अगर कोई पैसे की डिमांड करे एक रुपया भी मत देना, उसका मैसेज भी मत पढ़ना, बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। बाद में हमें ये मत कहना कि भाई ये आपने पहले नहीं बताया था। मेरी कोरियर की तीन चार एजेंसियों से, मेरठ की जितनी बड़ी बड़ी एजेंसी सबसे मेरी बात हो गई है आज, मैं बता रहा हूँ एक भी बंदे को एक रुपया भी मत देना, ठीक है भैया, ध्यान रखना इस बात का।